अब जुलाई मौन्थ जुलाई 2020 तो पॉटिकुलर्ली मुझ जुदी राइट डाउन करिवी जुलाई 2020 रो आमें अल्लेडी जुदी जुदी आमें अनलाईज करिवा अमें GS2 पॉटिकुलर्ली बेसिकली कहा को पुझ हुची GS2 मने आमरो पॉलीटी को पुझ हुची तो पॉलीटी जो शब सेक्सशन ऑची देखो फास्ट लाग कॉंस्टिकूशन ताफुरे ऐस्टिकूशन परे जोदी आमें देखिवा नेच्च्ट टफिक आम Seriously पार्लियमेंट एंड स्टेट लेजिसलेचर माने पार्लियमेंटरी सिस्टम भा आमरो पॉलिटिकाल सिस्टम जो रहुची याको में सेकेंडर आमें डिस्कोस करिवा तो ता वित्तरी भी गोटे टपीक रही गला मुझ जोस्ट बुली गोली एट देखा सेपारेशन ऑफ पा आस्ट पार्ट अची आमरो कॉन ना आप्वेंटमेंट टु वेरियोस कंस्टिचूशनाल पोस्ट पावार फॉंक्षन एंड रेस्पोन्सिबिलिटी तो या परे आमरो जेता वले कम्प्लीट हुची ता परे पुन या उत्रे सिक्स्थ पार्ट अची देखा स्ट्यूटर रेगुलेटरी एंड वेरियोस क्वासी जुडिचियाल बडी या कू कम्प्लीट कला परे पुनि आमरो अची नेक्स्ट टोफिक जोदि आमें देखिवा गौब्मेंट पोलिची एंड इंटर्वेंशन पर डेवलोप्मेंट इन वेरियोस सेक्टर एंड इसुज आइजिंग आप देखिवा नेक्स्ट अची देखाई वेल्फेर स्किम पर वल्नेरेबल सेक्शन अब पीपल बाइड वेरियोस सेंटर बाइड सेंटर इन पर्फि अची शोशियल सेक्टर सर्विस रिलेटेंग टु हेल्थ एजुकेशन हुमान रिसर्शेस इम्थी सबु ओछी नेक्स्ट टपिक अमरो ओछी रोल अप सिबिल सर्विस इन ए डेमोक्रासी तो जेस्टु पेपर बहुत भास्ट देखाई इंडिया एंड इंडिया एंड इ अन इंडियास इंट्रेस्ट एंड इंडियान डायसपरा तो याको जोदी तमें तमरो ओडिसा सिबिल सर्विस एक्जाम से तो लिंक करिवो तारो सिलाबस कुछ चेक करिवो आउँ तको मैं आज करिया पहें ट्राई करिवो इंपोर्टन इंटरनेशनाल इंस्टिटूशन एजेंसीज और फरा और जायी कि로 संटाऊर आमारों कंप्लीट हं आपको जी आपको से करिवो सील मुग पूरा लास्ट जायें, GS2 पेपर केते जायें लंबी ची ताकू मुं जोस्ट देखे आ फिए, GS2 पेपर एथरे एथिकरे आमारो कॉंप्रीट ही जाओ छी, तो या कू जोदिया, GS480 हो ही ला, GS3 को जोदिया आमें जीबा, GS3 कोटी हो छी, आमारो एड़ डिजास्टर म्यानेजमेंट चाली ची, environment ताव परे आमारो एकोनोमी थीबा, तो आमें फास्ट जीबा कोटी ना, फास्ट आमारो जोड़ टोपीक रहित ला, फास्ट टोपीक कोटी ला, नामें इंडियान कंस्टिूशन को नहीं की जो, आमारो इस्टोरिकल अंडर्फिनिंग, इभोल्योशन, फीचर, अमेंडमेंट, सिग्निफिकांट प्रभीजन, एड बेसिक स्ट्रक्चर, कॉंपारेजन अब दे इंडियान कंस्टिूशनल स्क बहुत मेजर इसू, बने याककु नहीं की बहुत बने इंपोर्टांट क्यूश्चेन सबुवळे एक्जाम रहाशे, आओ एई थी पाई आमरो पॉलिटिकल डायनामिक्स बहुत चेंजे सुची सबुवळे, तो पटिकुलारली आमें जो देखिवा, आमरो एड़ा कॉन डिफेक्शन कु नहीं की प्रब्लेम होची, डिफेक्शन माने आंटी डिफेक्शन लौ बलीगोटे होची आमरो नुआ एनाक्टमेंट हीची परे, को आमेंडमेंट रे एनाक्ट हीची तम्हें कमेंट सेक्शन में एनसन करी पारीव, तो ता एई ताक्कु नहीं की आमर स्टेप नहीं चुन्ती जो थी पाई माने रूलिंग पाटी को ठीक लागी नी तो सही जो स्टेप को नहीं कि आमारो स्पिकर कुश्चन कर चुन्ती वाई नाट यू इल बी नाट डिस्क्वालिफाइड तो ताक्कू बेस करी कि आमारो फास्ट टोपिक दन सेकेंड दखां म मर्जर और पॉलिटिकल पाटी अंडर 10th स्केडूल सेम सेम गवर्मेंटरे आमारो बीएसपी रूल बीएसपी आमारो लीडर मने जो अच्छनती राजस्तानेस इतरे समाने मर्जर पाई एमाने आपलाई करते ले किन्तु इतरे तांकरो जो नेशनाल लेबूल बीएसपी क पर्टिकुलार इसू तो एबे आमें टोटाल डिसकोस करिए तानू ए जो टपिक तमें एटी आमें डिसकोस करें देखी पर्थव तानू कंटेक्स्ट देखाँ कंटेक्स्ट देखिवा अगरू टपिक कोण को उचिना जुडिसेल रिव्यू गाननाट बी आविलेबूल तो स्पिकर डिसिशन, स्पिकरड डिसिशन जो नवे। वेदर दा अमेल ए अर म्प विल बीदिसकोस इसुडिफाइड और नट ़ैत में ठोंत डिसकोसी after the decision of the speaker then only judicial review can be available तो ताकू बेस कोरी किया में context देखिवा context कौन को हुछी Rajasthan speaker CP Joshi has served notices to 19 congress MLA including Sachin pilot asking them why they cannot be disqualified the MLA's have time until July 17 to reply तो जुलाई 17 तो आमर कभर ही ये ची तानू या भीतर भी बहुत development आश ची बट एई जू topic को आमें जहेतू stick करी की रोखी ची तार यारो content को जहेतू आमें refer करू छे तार जो exam पाई आमर जो जिनसो important ताकू आमें बुझे आपें ट्राई करिवा तांग्रेस चू गंपलें कोर जिना तांग्रेस चू कंपलें कोर जितकः दकः कंपलें कोर जिना कंपलें किना Congress in its Presents to the Speaker has accused the rebel MLA's of attempting the Jom Parties. Why the speaker served notices to 19 Congress MLA? कानना प्याइं notice has been served under the 10th schedule of the constitution? 10th schedule of the constitution which deal with anti-defection. ताकु सिति प्यां कौन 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 लोग कौना जोची. ताले question बेढ़ बेढ़ उठू ची. कौन उठू ची question? Can a MLA go to court at any time before July 17 deadline to reply? जुलाई 17 वित्रे ताको रिप्लाई करिया पहाई कोई चन्दी स्पिकर तानु जुलाई 17 वित्रे क्यान ए MLA गो तो कॉट एट अनी टाइम कि कॉट हाव बिन एक्स्रेमली रिलोक्तांट तो इंटर्फेर विद पावर ओप स्पिकर अंडर दा 10th स्केडूल वाईल डिसाइदिंग अन डिस्क्वालिफिकेशन दा स्पिकर एक्सराइज पावर धाथ थाव बिन कॉनफर्ड तो हीम अंडर दा कॉंस्टिचूशन तो आमारो डिस्क्वालिफिकेशन या तो डिसाइड कोर चुंदी, स्पिकर बाकरे स्पेशियल पावार होची तो जुडिस्यारी चाहे नहीं के बे जमों इंटर्फियर करी भी इवेन वें चालेंज़, आज इट वाज इन दा केस अव करना टको इन 2019 दा कोर्ट गेव टाइम टौ करो दिशाइड अन। फली तो ख॥मेड़न वंध़िट पर स्पिकर या होँ तो मैं तिनी मास नहीं पर चारी मास नहीं पर डिसाइड करिया पे स्पिकर दिस्क्वालिविकेशन केसे तारो नीजर डिसीशन नो दला जाएं कोट तको इंटर्फियर करी पारी वह नी बोली ये थरे अमर कियो तो हिलों केसरे डिसाइड जॉजमेंट हला वाइल स्पिकर डिसीशन कान बी चालेंज़ subsequently the court cannot stay or prevent the process ज्य थरे भले स्पिकर डिसीशन चालेंज ही है जाएं तर चालेंज तार कोट चालेंट चालेंज़ गी तारो गीडार केसे डिसीशन केसे पारीशन डिसीशन का प्रिविलेबल इन श्भंड केड डिसीशन जॉजमेंट क। permissible nor would interference by the permissible at any interlocutory stage of the proceeding तानों after the decision then only the possibility of judicial review तापने देखा beside the court can review only court कौन review करी परिवो अनली ना infirmity based on the violation तार decision कुछे question करी परिवो नी किन्तु जो constitutional mandate जोओ छी इभान इभेन malified intention जोओ छी non compliance with rule of natural justice and perversity perversity माने गोटे जिन्सट जानी जानी खराब जिन्सट आगू तामे करू थोओ ताको perversity को आओ छी तानों एई जिन्सो कुँ बेस करी की जोदी speaker decision नहीं थिवे तांकर intention malified intention थिवे कि माने तामरो जो natural justice को non compliance करूथ वे एई ताइप रो situation रे कॉरी पारिवे ना court review कॉरी पारिवे judicial review कॉरी पारिवे the fundamental right इथरे question आशुची कॉन पाही ना outstate Rajasthan Deputy Chief Minister Sachin Pilot and 18 MLA have approached the Rajasthan High Court challenging the constitutionality of paragraph 2 clause 1 sub clause A of the 10th schedule schedule which make the voluntary giving of membership of a politically political party liable for disqualification the MLA have said the provision in prisons into their right to express dissent and it violation of their fundamental right to free speech as a legislature as a legislature also a social media for a large in Spanish, the US, and the United States, and the US to have a law of the fundamental right to free speech as a legislature of the state and the US to have a fundamental right to free speech as a legislature. तो एट एट रहे कॉंजोस्ट तम्हें गड़े अभर्विव पाई लेँ बट डिटेल डिस्कोशन आमें जेत बले कोध्रे तम्हें पाई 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 परीवो तम्हें देखिवो पोड जीवो ना आव आओ आएस रो जो आमरो डेली जो अनालीसिस जो होची विडियो ताक्कु जो तम्हें रेफर करीवो एट डेट रो ताहले तम्हें इजीली तम्हें बहुत जिन्सो जानी परीवो मुझोस्ट एथरे जहां लेखा आई ची तमकु बुझे यापें ट्राई कोली बट एथरे बहुत थरा जिन्सो तमकु जानी बार अच्छी 10th स्केडूल इवेन आमरो चैप्टर नोबर 72 को जिवो आमरो लक्षमी कांत को सेत्रे तम्हें जानी बाएं परीवो देन देखा याक्कु नेकी कोश्चेन आशीवो तो कोश्चेन कणा आशीवो ना नेम दा वेरियोस कमिटी जेड एड एड कमिशन रिगार्डेड टू आंटी डिफे टेन्थ जाओ, नाइन्थ पदे, नाइन्थ रो राउस आयस रोट डिएनेस को जिवो मूर एथरे डेस्क्रिप्शन तरे तमकु देई देवी ताकु जोदी तम्हें फल्लो करिवो सेत्रे बहुत सरा एजु कमिटी आओ कमिशन माना कर रेक्यमेंडेशन अची आंटी अटी डिफेक्शन लो रे बहुत सरा कॉन अची लाकु ना अची शित्वे में मिश्यूज कोरू चोंदी समस्ते तो सही जिन्सों कुसे मेंशन करा जाईची शेत्रे तरे त्लों 50 सेकेंड अमेंडमेंट जो अची त्याकु तम्हें लक्षमी कांतरे रेफर करी प्यारी व अमेंडमेंट नो एटा 50 सेकेंड अमेंडमेंट रे 10 स्केडूल आढ़ ही ची तापरे अमरो नेक्स्ट अमरो गोटे अमेंडमेंड ही तला सही नमबर अमेंडमेंड तमकु कुस्चन रे मुँग पचारू ची जे केते नमबर अमेंडमेंडमेंड रे आमरो 1 by 3 सपर्ट यह उतला एवे टू बाई थ्री हवा पाई पडू छी तरू टू बाई थ्री जय तबला हुच होंदी स्रतबलो कु टिक्के कोस्ट हुच समान कु त्यनु एटा में नेक्स्ट टपिक रे जोडिस्कॉस करिवा देन डिसिशन ऑफ प्रिजाइडिंग अफिसर वर्सेज आँटि दिफेक्शन लग अपलीकेबुल त्याइडिंग अफिसर जोड़ी तरू अचन थी इवेन चेयर्मेन और स्पीकर स्तांगोभाई अपलीक बूल की ताले तमें कुस्ट रे आन्शार देवो धन रिलेवेंट सूप्रीम कोर्ट केसेश और वर्डिक्ट जो रिलेव प्रविजन अफ आंटी डिफेक्शन द प्रविजन को उत्रया तम्हें पाईब ना लक्ष्मी कांत्रे पाईब अब्जेक्टिव जो अगठी ही पारी लगosasya फॉख मिलाया तम्हें पारे ज ही म्लबंद म सार लख्या है तो इसलेव गत्य है नियेगल प्रविजन कीन पारी पाईब दा राजस्तान हाई कोट हाज इसुड नोटिसेस तु स्पीकर एंड सेक्रेटरी अब दा स्टेट लेजिसलेटिव असेंबली एंड सिक्स MLA हुँ कंटेस्टेड इलेक्शन अन बहुजन समाजवाटी टिकेट एंड देन डिफेक्टेट टु कंग्रेस अगुरु समाँने ब्यस्प अंडर काटि थेले टिकेट समाँने कंग्रेस कोएवे पलेवे कोईश होंदी तो पलेवारे कोण होँब पलेवे किछी प्रब्लेम होची कोण पहीं ताको आमें देखिवाँ ब्यस्प अंग्रेस इन सेप्टेमबर लास्ट यर ताले तो अमर टू बाई थ्री जी जू दोरकार होथ ला सेट तो साटिस्पाई होची ताले प्रब्लेम कोण होची ना बट नाउ दा नेशनाल लेबूल ब्यस्प इस आर्गूइंग दाट अस्टेट उनीट अफ नेश नेशनाल पाट्रवूड सब पाटी से मिसी पारिवोनी विदाउट दा अप्रभाल अफ नेशनाल लेबूल पाटी बिसाइड ब्यस्प नेशनाल सेक्रेटरी हाज एलसो इसूड ए हुईप टू 6 MLA तेलिंग देम टू भूट एगेंस्ट दा कॉंग्रेस इन केस द्यारी ब्लय्स सबूब वेज़े फ्लॉर टेस्ट ओंग्रेस एकेंस्ट बहार तो बहली फ्लॉर टेस्ट ओव त्हले हुईप कीटो जारी करा जयीछी ताले next जोदि आमें आगो कुछ जोदि देखिवा तारो issue कौन आगो कुछ जोदि आमें detail जानिया पहें चाहिवा on what ground BSP case based? नाने कोई case, कोई ground रे एजिन सट कुछा जाऊँची BSP रो contention कौन, now the merger is illegal and unconstitutional because for a national party such merger has to take place at the national level ताले supporting Supreme Court judgment जोदि देखिवा आमें 2006 रे कॉन कले जगजित सिंग आउ state of Haryana भीतर जुर केस इतला एक केस रे कॉन इतला ना court speaker decision कुछ अफहेल कले कॉन अफहेल कले ना disqualifying for MLA from the single member party who had joined the Congress ता 2017 इतला राज़ेंदरो सिंग रोना एंड स्वामी प्रसाद मुर्या एतरे 37 MLA, one third of the BSP strength split from the party after its government fail to support समाजबाधी party तो Supreme Court ruled that split cannot be recognized primarily because not all these MLA split at once तो split जो हीची एका बड़े split है निसे थी पहीं ताकू recognize कले नहीं अगरू 1 भाई थार्ड थिला सेटा परे चेंजे से की 97th amendment बोदे ताकू तामा चेक करिवो से ऐमेंडमेंट अक्तर चांज हेगला 2 राइ थार्ड हेगला तो कुस्चोन आशुची बट वाई बट वाई इस जजजमेंट चंबन बेलेवन तोडे the key aspect is that these cases deal with split where one third of the member of the legislative party split they could not attract disqualification as the paragraph three of the 10th schedule however in 2003 91 through the 91st constitutional amendment paragraph three was deleted from the 10th schedule the amendment was made as the one third split rule was grossly misused by party to engineer division and indulge in horse trading one third was regarded as easy target to achieve and the law now exempt defection only when it is at two third two by third merger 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 the 10th schedule of the constitution prohibit the defection to protect the stability of the government but does not prohibit merger second question and defection to prohibit koruchi into merger ko prohibit koruni paragraph paragraph four clause two of the 10th schedule dealing with the merger say that only when two third of the member agree to merge the party would be exempt from the disqualification the merger referred to the paragraph four two is seen as legal fiction where member are deemed to have merge from the proposed of purpose of being exempt from disqualification rather than merger in the true sense tala i would a question i'm question pocharushi can a state unit of a national party be merged without the party being merged at national level 10th schedule identify this dichotomy between the state unit and national unit as for the paragraph four close to merger of a party means merger of a legislative party of that house not national level so in rajasthan case it would be rajasthan legislative unit of the bsp and not the bsp at the national level so what about the whip issued by bsp national general secretary to six mla would have no impact because such a direction has to necessarily be issued for voting on the floor of house so floor of house rate is usually usually it means the normally used to be used to be a national leader direction cannot be considered a whip in the context of an anti-defection law list situation for disqualification on the ground of defection disqualification co-timers applicable such a number of people is such that mla and voluntarily keep producing and disqualification such a political party so for the courts have to be under their symbol child then this would vote or abstain from voting in the house contrary to any direction issued by the party सपोज मुँं कंग्रेस रो गोटे MP, तो कंग्रेस रो मुझे दी MP हिली से वितरे कॉनल छी ना मत पाटी रो हुईप अची हुईप कथा माने आप एम पडिवो, तानू हुईप कॉनल जारी कर दिये ना भोट तमें यकू भोट दबो, या अगेंस्ट भोट दी पारी वो ना यानू जाता बड़े से टाइप रो हुईप कू जाता बड़े आमें माननी बनी मुझे दी माननी भी नी ताहले कॉनल इफ ही और सी बोट और अबस्टेन स्रों बोटिंग इन दा हाउस कंट्रारी तू एनी डिरेक्शन इसुड भाई हिज पाटी दाट इफ हिज पाटी द बिफ़र दा इलेक्शन तुन इलेक्शन जेता बड़े कंप्लीट ही जाऊची जेता बड़े इन्डिपेंडेंट क्यांडिडेट आउट पाटी कू जोएन हुची शेता बड़े से अटोमेटिकाली डिस्कॉलिफाई ही जाऊची देन इफ ए नमिनेटेड मेंबर जोएन पाटी six month after he become a member of legislature जोने नमिनेटेड मेंबर छो मास परे जेता बड़े से जोएन करीवो से त्याबड़े जाईकि कॉन अबो पाटी six month after he become a member of the legislature अमारो कॉन नमिनेटेड ही गला six month से रह गला six month वितर जोदी से चेंज कर था दा किछी प्रब्लेम नहीं कितो six month उपर कंडिशन रे अमरो defection law applicable हो ची तो आमें जोद देखिवा question पाट को आमें जीवा install link को आमें जीवा prelims को जोदी बेस करी की कौन question पचरी पारे आमें देखिवा the decision of presiding officer versus judicial review the presiding officer कर decision of judicial review वितर तरो decision को तामें बुजी पारू थुभा then merger versus split of political party then if anti defection law applicable to presiding officer is anti defection law applicable to presiding officer तो यारो answer मुँ फास्ट कुश्चन ही पाचर थे लिए तो मैं यारो answer comment section ने mention करी वो then relevant of supreme court cases and verdict यटामें discuss कर थे ले then qualification on the ground of defection तो को ग्राउंडरे जोने defection है पारिवा तो disqualification on ground of defection भी बहुत important तो मेन रो जो दी question देखिवा examine the provision of anti defection law has this law largely failed to meet its objective discuss same type of question question same तो answer तम्हें गोटे करी वो गोटे question answer करी की तम्हें group रे post करी वो तो आजी पाइं यत्ती की next आमें देखिवा नेक्स्ट वीडियोरे आमें देखिवा बहुत बोढ़या topic करना separation of power between various organ dispute redressal mechanism and institution सबु दीनों गोटे गोटे आमें section cover करी वा जो तरे आमरो complete नेस रही वो जहाँ आमें इटा complete करी ची आजी ओके तो आजी पाइं यत्ती की comment section ने तम्हें जो वानें तुम को question पहुचर लिए बहुत सरा question तको तुम्हें answer देखिवा पर ट्राइ करी वो थांक्यू पर वाचिंग इस वीडियो वाई वाई टेक केर